प्यारे बच्चों, मैं शैलेंद्र कुमार गिरे सर, हिंदी शिक्षक। आज मैं आपको हिंदी व्याकरण के अंतर्गत भाषा के बारे में बताऊंगा, जो पाठ्य पुस्तक के प्रथम प्रवेशिका पाठ का है है। भाषा क्या है, भाषा की आवश्यकता क्यों पड़ी, इन चीज़ों के बारे में हम लोग जानेंगे। भाषा के कितने रूप होते हैं इत्यादि। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने मन के भावों को बोलकर, लिखकर और संकेतों के माध्यम से एक दूसरों तक पहुंचाते हैं। जिस प्रकार हमें एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए यातायात के साधनों की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार हमें एक मन से दूसरे मन तक बातों के संचार के लिए भाषा रूपी माध्यम या साधन की आवश्यकता होती है। मुख्य रूप से भाषा के तीन भेद होते हैं। पहला है मौखिक भाषा, दूसरा है लिखित भाषा एवं तीसरा है सांकेतिक भाषा। तो सबसे पहले हम आज मौखिक भाषा के बारे में जानेंगे। जब हम अपने मन के भावों को बोलकर प्रकट करते हैं तो उसे मौखिक भाषा कहते हैं। मौखिक भाषा को ही कथित भाषा भी कहते हैं। जैसे श्याम कविता सुनाता है, इस वाक्य में हम अपनी मन।